Hello guys, welcome to our YouTube channel Study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री के टॉप 50 क्वेश्चंस जो आपके आगामी एग्जाम, चाहे वो सेंट्रल लेवल के हों या स्टेट लेवल के हों, सभी आगामी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखें। देखिए गाइस, लास्ट वीडियो में हमने 50 क्वेश्चन सॉल्व किए थे, अदर 50 क्वेश्चंस यानी 51 से लेकर 100 तक आज की इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे। जिन लोगों ने पुरानी वीडियो नहीं देखी है आप वो वीडियो देख सकते हैं, उस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए हैं। वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारी YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 5.5 के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं, लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म का विश्वकोश यानी एनसाइक्लोपीडिया ऑफ बुद्धिज्म किस ग्रंथ को कहा जाता है? इंसाइक्लोपीडिया ऑफ बुद्धिज्म कहा जाता है महाविभाष शास्त्र को। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है आपका, शून्यवाद व सापेक्षवाद का प्रवर्तक था। शून्यवाद व सापेक्षवाद का प्रवर्तक था नागार्जुन। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, सिया ओ यूची नाम था, सिया ओ यूची नाम था छोटी यूची का। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ता यूची कहते थे, ता यूची कहते थे बड़ी यूची को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुषाण साम्राज्य की स्थापना करने वाला कुषाण शासक था। भारत में कुषाण साम्राज्य की स्थापना करने वाला कुषाण शासक था विम कैडफिसेस। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शक संवत, शक संवत की स्थापना की थी, शक संवत की स्थापना की थी कुषाणों ने। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, शक संवत की स्थापना कुषाण शासक कनिष्क ने की थी, फिर भी इसे शक संवत कहने का कारण था। फिर भी इसे शक संवत कहने का कारण था। देखिए, शकों द्वारा इसका लंबे समय तक प्रयोग किया गया था, लेकिन इसका जो स्थापना है ये कुषाण शासक कनिष्क ने किया था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका यहाँ पे बन सकता है। देखिए, शक संवत की स्थापना किस कुषाण शासक ने की थी, तो ये की थी आपके कनिष्क से, कनिष्क ने। आप नोट डाउन जरूर कर लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। अगला देखिए, समुद्रगुप्त के विषय में जानने का एक प्रमुख स्रोत है।
समुद्रगुप्त के विषय में जानने का एक प्रमुख स्रोत है एरण अभिलेख। अगला क्वेश्चन है आपका, समुद्रगुप्त ने आर्यावर्त के राजाओं के प्रति जो नीति अपनाई उसे कहते हैं। समुद्रगुप्त ने आर्यावर्त के राजाओं के प्रति जो नीति अपनाई उसे कहते हैं आर्याव्रत राज प्रबोधरण राज प्रबोधरण आर्याव्रत राज प्रबोधरण कहते हैं। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त की दक्षिणापथ के राजाओं के प्रति अपनाई गई नीति को कहते हैं। समुद्रगुप्त की दक्षिणापथ के राजाओं के प्रति अपनाई गई नीति को कहते हैं सर्व दक्षिणापथ राजग्रहण मोक्षानुग्रह। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, सैयद वंश का संस्थापक कौन था? सैयद वंश का संस्थापक था खिज्र खां। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, लोदी वंश का संस्थापक कौन था? लोदी वंश का संस्थापक था बहलोल लोदी। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गुलरुखी उपनाम से कविताएँ लिखने वाला शासक था। गुलरुखी उपनाम से कविताएँ लिखने वाला शासक था सिकंदर लोदी। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, शेरशाह सूरी की मृत्यु किस अभियान के दौरान हुई थी? शेरशाह सूरी जो है इसकी मृत्यु हुई थी चौसा के युद्ध में। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इतिहास में शेरशाह किस लिए प्रसिद्ध है? इतिहास में शेरशाह जो है ये प्रसिद्ध है प्रशासनिक व्यवस्था के लिए। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी ने प्रारंभ में किस की मुद्रा प्रणाली को अपनाया था? ईस्ट इंडिया कंपनी ने प्रारंभ में शेरशाह की मुद्रा प्रणाली को अपनाया था। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शेरशाह द्वारा निर्मित एक सड़क, सड़क ए आजम कहलाती थी, वह थी सड़क ए आजम कहलाने वाली सड़क थी कलकत्ता से पेशव, पेशेवर वाली पेशावर वाली सड़क, जिसको सड़क ए आजम कहा जाता था। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, शेरशाह को भारतीय मुसलमान शासकों में महानतम मानने वाले विद्वान हैं। शेरशाह को भारतीय मुसलमान शासकों में महानतम मानने वाले विद्वान हैं हेग। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बाबर ने बाबरनामा में किस हिंदू राज्य को सर्वाधिक शक्तिशाली बताया है? बाबर ने बाबरनामा में विजयनगर साम्राज्य जो है, विजयनगर राज्य को सर्वाधिक शक्तिशाली बताया है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हुमायूं जीवन पर्यंत लड़खड़ाता रहा तथा लड़खड़ाकर ही उसकी मृत्यु हुई, किस इतिहासकार का कथन है? देखिए, हुमायूं जीवन पर्यंत लड़खड़ाता रहा तथा लड़खड़ा कर ही उसकी मृत्यु हुई, ये कथन है आपका लेन पुल का। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में सर्वप्रथम बारूद का प्रयोग किसने किया? भारत में सर्वप्रथम बारूद का प्रयोग किया था बाबर ने। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। देखिए गाइस, वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube channel study with Aim को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगला है, तुलुगमा पद्धति का प्रयोग भारत में सर्वप्रथम किसने किया था? तुलुगमा पद्धति जो है इसका प्रयोग भारत में सर्वप्रथम बाबर ने किया था। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला है, भारत सॉरी अकबर का वास्तविक नाम था। अकबर का वास्तविक नाम था जलालुद्दीन। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अकबर का जन्म स्थल था। अकबर का जन्म स्थल था अमरकोट। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला है, अकबर का सिंहासनारोहण किया गया था। अकबर का सिंहासनारोहण किया था आपके काला नूर में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला है, दीन ए इलाही की स्थापना किस शासक ने की थी? दीन ए इलाही की स्थापना की थी अकबर ने। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल शासक को राष्ट्रीय सम्राट कहा जाता है? राष्ट्रीय सम्राट कहा जाता है अकबर को। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सुलह ए कुल नीति का पालन किस मुगल सम्राट ने किया? सुलह ए कुल नीति का पालन किया था अकबर ने। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला है, अकबर का मकबरा स्थित है। अकबर का मकबरा स्थित है आपके सिकंदरा में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अगला है, शाहजहां का वास्तविक नाम था। शाहजहां का वास्तविक नाम था खुर्रम। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। देखिए गाइस, वीडियो में जितने भी क्वेश्चन दिए हैं ये काफ़ी सेलेक्टेड क्वेश्चन है। आई होप आपको पसंद आ रहे होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें।
और आउट ऑफ 50 कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट रहे आज के, ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करने वाला करना है। और साथ ही देखिए वीडियो कैसी लग रही है ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। अगला है, जहांगीर के शासनकाल में आने वाला प्रथम अंग्रेज था। जहांगीर के शासनकाल में आने वाला प्रथम अंग्रेज था विलियम हॉकिंस। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, मनसबदारी प्रथा को भारत में प्रचलित किया था। मनसबदारी प्रथा का प्रचलन भारत में किया था अकबर के द्वारा। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के निर्माण के लिए भूमि प्रदान करने वाला मुगल सम्राट था। अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के निर्माण के लिए भूमि प्रदान करने वाला मुगल सम्राट था आपका अकबर। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, मुगल भूमि व्यवस्था का विस्तृत वर्णन किस पुस्तक में मिलता है? मुगल भूमि का भूमि व्यवस्था का विस्तृत वर्णन मिलता है आपके आईने अकबरी में। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, शिवाजी ने जयसिंह के साथ कौन सी संधि की थी? शिवाजी ने जयसिंह के साथ पुरंदर की संधि की थी। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, निम्नलिखित किस गवर्नर जनरल ने भारत में प्रसंविदात्मक सिविल सेवा का सृजन किया, जिसे 1861 के बाद से भारतीय सिविल सेवा के रूप में जाना जाता है? ये हैं आपके कॉर्नवालिस। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, भारत में ब्रिटिश की लेसेस फेयर नीति का नीति का क्या उद्देश्य था? भारत में ब्रिटिश की लेसर फेयर जो नीति है इसका उद्देश्य था भारतीय कच्चे माल के इंग्लैंड निर्यात व भारत में ब्रिटिश द्वारा तैयार किए गए माल के आयात पर समस्त प्रतिबंधों को हटाना। ऑप्शन डी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखिए, भारत के युवा सिविल सेवकों को प्रशिक्षित करने के लिए कलकत्ता में फोर्ट विलियम महाविद्यालय की स्थापना के लिए जिम्मेदार कौन था? भारत के युवा सिविल सेवकों को प्रशिक्षित करने के लिए कलकत्ता में फोर्ट विलियम महाविद्यालय की स्थापना के लिए जिम्मेदार था वेलेजली। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, किस वायसराय के कार्यकाल में कलकत्ता, मद्रास और बम्बई के तीन प्रांतीय नगरों में उच्च न्यायालयों की स्थापना की गई थी? ये वायसराय थे आपके जॉन लॉरेंस। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, किसने विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित किया था? विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित किया था डलहौजी ने। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। देखिए गाइस, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन जरूर कर लें। अगला देखिए, जॉनथन डनकन ने सत्रह सौ बयानवे में कहाँ पर संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना की थी? देखिए जो डॉनकन जॉनथन डनकन थे, इन्होंने सत्रह सौ बयानवे में वाराणसी में संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना की थी। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम कब बनाया था? अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी शिक्षा को माध्यम बनाया था 1835 ईस्वी में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसने भारत में लड़कियों की शिक्षा के लिए मंजूरी दी थी? भारत में लड़कियों की शिक्षा के लिए मंजूरी देने वाले थे डलहौजी। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला है आपका अठारह सौ चौवन के शैक्षिक डिस्पैच को तैयार करने वाला सर चार्ल्स वुड उस समय का क्या था? अठारह सौ चौवन में शैक्षिक डिस्पैच को तैयार करने वाला सर चार्ल्स वुड जो था, ये उस समय का नियंत्रण मंडल का अध्यक्ष था। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, अठारह सौ बयासी के भारतीय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? अठारह सौ बयासी के भारतीय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष थे W W Hunter. Option B आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, भारतीय विश्वविद्यालयों ने शिक्षण कार्यों को कब ग्रहण किया था? भारतीय विश्वविद्यालयों ने शिक्षण कार्यों को ग्रहण किया था 1904 ईस्वी में। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला है, किस अधिनियम द्वारा सरकारी तौर पर पहली बार शिक्षा को भारतीय नियंत्रण के अंतर्गत लाया गया था? ये अधिनियम था आपका भारत का भारत अधिनियम 1919। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है, भारत सरकार अधिनियम 1919। इस अधिनियम द्वारा सरकारी तौर पर पहली बार शिक्षा को भारतीय नियंत्रण के अंतर्गत लाया गया था। नोट डाउन जरूर करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला देखिए, कब से गृह सरकार के स्तर पर नियंत्रण मंडल व निदेशक कोर्ट को युक्त द्वि सरकार का सृजन हुआ था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सत्रह सौ चौरासी ईस्वी। देखिए सत्रह सौ चौरासी ईस्वी से गृह सरकार के स्तर पर नियंत्रण मंडल व निदेशक कोर्ट से युक्त द्वि सरकार का सृजन हुआ था। अगला क्वेश्चन है, किस अधिनियम के कारण प्रेसिडेंसी प्रणाली की समाप्ति हुई थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन जरूर करें। किस अधिनियम के कारण प्रेसिडेंसी प्रणाली की समाप्ति हुई थी? ये अधिनियम था आपका चार्टर एक्ट 1833 का, जिस जिसके कारण प्रेसिडेंसी प्रणाली की समाप्ति हुई थी। लास्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का, चतुर्थ बौद्ध संगति कहाँ आयोजित हुई थी? चतुर्थ बौद्ध संगति जो थी ये आयोजित हुई थी आपके कश्मीर में। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with Aim को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो आपको कैसी लगी ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है और आउट ऑफ 50 आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट रहे ये भी आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।